Welcome to computer teaching career by Rakhi Chaubey. इस वीडियो में हम लोग Pedagogy KVS में Previous Year जितने भी Pedagogy के क्वेश्चंस जो हमारे सिलेबस से रिलेटेड है सिर्फ वही सेलेक्टेड क्वेश्चंस हैं। इसके बाद जैसे ही इस सीरीज का खत्म करते हैं, पहले KVS का सारा क्वेश्चंस Previous Year का कंप्लीट करेंगे, उसके बाद हम लोग DSSSB और NVS के क्वेश्चंस का सीरीज स्टार्ट करेंगे। Okay, so let's start. Question number one, which of the following plan may be least learner centred. इनमें से कौन सा प्लान है जो क्या है लीस्ट, मतलब बिल्कुल ही आ, कम जो है क्या है लर्नर सेंटर्ड है। लाइक कि देखिए ये क्या कह रहा है, आ, इस चारों ऑप्शंस को देखिए क्या क्या है, instructional plan, unit, lesson plan और एक्टिविटी प्लान। अब ये जो चारों प्लान है वो क्या कहता है, इनमें इसके लिए जो करेक्ट ऑप्शन है वो होगा instructional plan. Okay, option A is right here, जो शिक्षार्थी केंद्रित है, मतलब जो सबसे कम है शिक्षार्थी केंद्रित, लाइक स्टूडेंट से रिलेटेड क्या है सबसे कम है, इंस्ट्रक्शन प्लान है करेक्ट आंसर। और ये क्यों है इसका रीजन समझिए। जो इंस्ट्रक्शन प्लान होता है ना, ये क्या है बेसिकली वो किस पे बेस्ड करता है, टीचर सेंटर्ड अप्रोच है ये, मतलब लाइक कि इंस्ट्रक्शन प्लान क्या करता है वो कहीं ना कहीं केंद्रित है, घूमता रहता है, किसके इर्द गिर्द घूमता है तो वो टीचर्स के, क्योंकि इसमें जितनी भी चीज़ें हम लोग लाइक क्या क्या करते हैं तो जैसे जो इंस्ट्रक्शंस है वो ऑर्गेनाइज किया जाता है सिर्फ और सिर्फ टीचर्स के द्वारा ही। वो होता भी किस लिए है तो टीचर्स के द्वारा ऑर्गेनाइज किया जाता है। क्यों? क्योंकि हम लोग बच्चों को क्या कर सके, इंप्रूव कर सके। और ये जो इंस्ट्रक्शन है वो होता मतलब लाइक क्यों किया जाता है ऑर्गेनाइज, तो इवेलुएट कर सकते हैं हम लोग मेथड ऑफ टीचिंग, किस टीचिंग स्टाइल से पढ़ाना है आपको, इसके लिए यूज क्या क्या करते हैं हम लोग जब इवेलुएशन करते हैं, तो यूजिंग अप्रोप्रिएट कैरिकुलम, लाइक एक जो अप्रोप्रिएट है, जो सही है बच्चों के डेवलपमेंट के लिए वो कैरिकुलम यूज करना है, इंस्ट्रक्शनल स्ट्रेटजीज यूज करते हैं, और फिर कुछ एक रिसोर्स जो प्लानिंग करते टाइम यूज करते हैं ताकि हम लोग क्या है बच्चों लर्नर्स के नीड्स को समझ सके, कहीं डिफ्रेंशिएट ना हो, और उसके अकॉर्डिंग ही हम लोग क्या करें एक्टिविटीज़ जो भी स्ट्रेटजीज अपना रहे हैं वो अपनाएं। तो कहीं ना कहीं ये इर्द गिर्द कहाँ घूम रहा है, टीचर्स के आसपास, बच्चों से ये चीज़ें इंस्ट्रक्शनल जो है वो बहुत ही दूर है। तो ये क्या है लीस्ट ऑन लर्नर सेंटर्ड, ये बहुत ही कम है। यहाँ पे एल I S T नहीं होगा, सॉरी मिस्टेक है ये, यहाँ पे L E A S T है, ठीक है। तो करेक्ट ऑप्शन जो है वो क्या है, instructional plan. Move to next question. The phenomenon in the telecommunication and media industry to integrate services, content, offering and means of communication under one core technology is termed as. ये क्या कह रहा है देखिए, अगर दूर संचार मतलब ये जो टेलीकम्युनिकेशन है, दूर संचार और मीडिया, अगर आप एक साथ मिला देते हो किसको, टेलीकम्युनिकेशन और मीडिया इंडस्ट्री को अगर आप एक साथ मिला के जो कम्युनिकेशन डेवलप करते हैं उसमें जो टेक्नोलॉजी यूज़ करते हैं, कोई एक टेक्नोलॉजी है जिसके अंदर टेलीकम्युनिकेशन और मीडिया इंडस्ट्री का मिक्सअप है, तो उस टेक्नोलॉजी को हम लोग क्या कहते हैं? सीधी सी बात है, उस टेक्नोलॉजी को क्या कहते हैं? मल्टीमीडिया कहते हैं। इसमें सोचने की ज़रूरत ही नहीं है। क्यों? क्योंकि मल्टीमीडिया में होता ही क्या है, हम लोग डिफरेंट डिफरेंट मीडियम का यूज करते हैं किसके लिए? कम्युनिकेशन के लिए। Okay, so here option is right, multimedia. Next, World Literacy Day falls on, जो वर्ल्ड लिटरेसी डे है, <clears throat> विश्व साक्षरता दिवस, ये कब मनाया जाता है? तो कब मनाया जाता है ये? एट्थ ऑफ सितंबर को, ठीक है। कब मनाया जाता है ये? एट्थ ऑफ सितंबर को। So here option C is right. Next है, which of the following will not hamper effective communication in the classroom. देखिए हैम्पर इफेक्टिव की बात कर रहा है, लाइक कि आ, कौन सा जो है वो हैम्पर, हैम्पर मीन्स होता है ना कि कोई आपको डिस्टर्ब कर रहा है, ठीक है, मतलब आ, बाधित है ना, बाधित कर रहा है कोई आपको, ठीक है। तो कम्युनिकेशन, जब क्लास में आप कम्युनिकेशन हो रहा है तो किसके बीच होगा? टीचर और स्टूडेंट के बीच होगा। तो जो कम्युनि ऐसा कौन सा फैक्टर है इन चारों में से जो बाधित नहीं है, मतलब जो आपको डिस्टर्ब नहीं करेगा, आपके कम्युनिकेशन को इफेक्ट नहीं करेगा। फर्स्ट क्या है, ए लेंथी स्टेटमेंट। देखिए लेंथी स्टेटमेंट अगर टीचर बोले ही बोले जा रहे हैं, लंबा लंबा बोल रहा है, तो क्या क्या होगा फिर, वो कम्युनिकेशन होगा ही नहीं इफेक्टिव, कहीं ना कहीं बच्चे से हो जाएंगे, तो ये कहीं से एग्जिस्ट ही नहीं कर रहा option. A precise statement, precise मतलब सटीक, ठीक है, सही बात है बिल्कुल। कभी भी टीचर एज ए टीचर या वैसे भी नॉर्मल लाइफ में भी अगर आप कुछ चीज़ें बोल रहे हो तो आपको क्या करना है, सटीक चीज़ें बोलनी, लाइक जितना ज़रूरत है, जो मोरल है, प्रिसाइज वे में आपको चीज़ों को रखना है, ठीक है। जो आप कहना चाह रहे हो उनको बहुत ही छोटे वे में और एक सटीक बात को रखना है, तो ये क्या है, सही ऑप्शन है। थर्ड एक बार देख लीजिए, एन एम्बिग्यूअस स्टेटमेंट मतलब अस्पष्ट बयान, सही बात है। अगर आप उटपटांग सा कुछ भी बोल रहे हो जो क्लियर ही नहीं है तो कहाँ से हमारा कम्युनिकेशन इफेक्टिव होगा, बिल्कुल ही नहीं होगा, ये भी रॉन्ग है। और statement which allows the listener to draw his or conclusions, मान लीजिए वैसा आप कुछ बोलो ताकि बच्चे क्या है सुनते ही रिजल्ट पे आ जाए, तो ये भी इफेक्टिव एक तरह से नहीं होगा। आपको चीज़ों को समझना है, उसे समझाना है और वो बच्चे भी उसमें इंटरेस्ट लें और आपसे क्वेरी करें, तो ये सब कब होगा, जब आप एक प्रिसाइज स्टेटमेंट, एक सटीक बयान यूज करो, मतलब बयान लाइक कि जो पढ़ा रहे हो आप वो सटीक चीज़ें होनी चाहिए। So here option B is right. Which one is not an evaluation tool, इन चारों में से इवेल्युएशन टूल कौन सा नहीं है? तो पहले आपको पता होना चाहिए कि इवेल्युएशन टूल क्या होता है। देखिए जब इवेल्युएशन की अगर हम लोग बात करते हैं तो इवेल्युएशन क्या है, लाइक कि आपको इवेल्युएट करना है, किसे इवेल्युएट करना है, someone performance in a specific field, बच्चों के परफॉर्मेंस को हमें इवेल्युएट करना है किसी एक पार्टिकुलर फील्ड में या फिर जिसमें उसका स्पेशलाइजेशन है, लाइक उसका स्ट्रेंथ क्या है, वीकनेस क्या है। अब इवेल्युएशन के लिए हम लोग जो टेक्निक या टूल्स यूज करते हैं, टीचर के द्वारा जो यूज किया जाता है वो कौन कौन सा है, टीचिंग लर्निंग प्रोसेस में ही यूज करेंगे डेफिनेटली इस टूल्स का।
इवेल्युएशन के लिए, और वो जो टूल्स है वो क्या है, देखिए क्वेश्चनरीज। क्वेश्चनरीज मतलब लाइक कि जब आप टीचर पढ़ा रहा होता है, जैसे मैं पढ़ा रही हूँ तो क्या क्वेरी पूछते हैं हम लोग बच्चों से, क्वेरी पूछते हैं कि ठीक है भाई बताओ ये क्या है, कि अभी मैंने पढ़ाया है इसका मतलब क्या है। तो बच-, इससे हमें पता चलता है बच्चा कितना अवेयर है, ठीक है, वो कितना चीज़ों को समझ पा रहा है। पर्सनैलिटी टेस्ट लेने से भी पता चल जाएगा, अचीवमेंट टेस्ट से, चेक लिस्ट से, एप्टीट्यूड टेस्ट से और रेटिंग स्केल से। इन सारे टूल्स का हम लोग यूज करके कहीं ना कहीं इवेलुएट कर सकते हैं आपकी बच्चों का जो लेवल है, एबिलिटी लेवल वो कहाँ चल रहा है, ठीक है। बट प्रोग्रेस कार्ड की अगर हम लोग बात करते हैं तो प्रोग्रेस कार्ड क्या है, एक रिटर्न कार्ड है, एक रिपोर्ट है एक तरह से, जिसमें क्या जो क्या दिखाता है हमको, इवेल्युएशन का रिजल्ट बताता है, ठीक है। इवेल्युएशन में तो हम लोग इवेल्युएट करते हैं किसकी कितनी एबिलिटी है, किसको कितना चीज़ें समझ आ रहा है, कौन क्या कर सकता है। बट प्रोग्रेस कार्ड में क्या होता है कि वो इवेल्युएशन का रिजल्ट होता है, लाइक इवेल्युएशन का रिजल्ट है, फिर अचीवमेंट बच्चों ने क्या कर रखा है, नहीं कर रखा है, प्रोग्रेस कहाँ तक उसका चल रहा है। तो इस क्वेश्चन के लिए जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो क्या होगा, प्रोग्रेस कार्ड। ये कोई इवेल्युएशन टूल नहीं है। बाकी checklist, rating scale and home task, ये तीनों ही क्या है, इवेल्युएशन टूल है। ओके, नेक्स्ट है which of the following is a better strategy for teaching children with special needs। वैसे बच्चों को पढ़ाना है जो क्या है स्पेशल नीड्स के साथ है, लाइक वैसे डिसेबल्ड बच्चे या जिनको जरूरत है किसी एक्स्ट्रा फैसिलिटी, जो नॉर्मल बच्चे के कंपैरिजन में थोड़ा सा एबनॉर्मल है, ठीक है। तो इसको आ, कैसे डील करेंगे उस बच्चों के साथ, क्या सबसे अच्छा स्ट्रेटजी होगा? तो देखिए cooperative learning and peer tutoring, इसका मतलब ये होता है सहकारी शिक्षा और सहकर्मी शिक्षण। आपको पहले क्या करना है, जब भी स्पेशल नीड्स के बच्चे हैं, जो इंक्लूसिव एजुकेशन है डेफिनेट इसी इसी वजह से बनाया गया ताकि स्पेशल नीड्स के जो बच्चे हैं उसको हम लोग फील करा पाए, उसको नॉर्मल बच्चों के साथ बैठा के उससे कंपेयर करके उसको उसके लेवल में ला सके, है ना, उसको डेवलप कर सके स्पेशल नीड्स वाले बच्चों को। मेन क्या हुआ कि जो स्पेशल नीड्स के बच्चे हैं, पहले हमें उससे क्या है कि आपको एक बॉन्डिंग बनानी होगी, उसके प्रॉब्लम्स को समझना होगा कि वो बच्चा क्या चाह रहा है, कहाँ उसे प्रॉब्लम है, फिर उसके प्रॉब्लम को आप अपना प्रॉब्लम समझिए, एक सॉल्यूशन निकालिए और फिर उस बच्चे को वो सॉल्यूशन दीजिए, ठीक है। तो ये क्या होता है, एक इफेक्टिव वे होता है, हम लोग उसके प्रॉब्लम को समझ पाते हैं। तो एक कोऑपरेटिव वे में उसके प्रॉब्लम को समझना है। तो ये क्या हो गया, करेक्ट ऑप्शन जो है यहाँ पे वो क्या होगा, सी होगा। ओके, नेक्स्ट है combining computing, telecommunication and media in a digital atmosphere is referred to as. आपको क्या करना है, आ, मतलब लाइक कि एक साथ मिलाना है किसको, टेलीकम्युनिकेशन और मीडिया को, कहाँ पे, किस प्लेटफॉर्म पे मिलाना है, तो डिजिटल एटमॉस्फेयर में। ये जो डिजिटल वर्ल्ड है वहाँ पे आपको कम्युनि जो आपका टेलीकम्युनिकेशन है, मतलब जो ये दूरसंचार है, और उसके साथ आपको मीडिया को मिलाना है। तो इस प्रोसेस को, मतलब इस टेक्निक को हम लोग क्या कहेंगे, इंटीग्रेटेड मीडिया। इसको क्या कहेंगे, इंटीग्रेटेड मीडिया, एकीकृत मीडिया। इसमें क्या होता है कि हम लोग सारी चीज़ें, मतलब जो कंप्यूटर का हर एक चीज़ डिजिटल प्लेटफॉर्म पे यूज़ कर रहे हैं, नेट यूज़ कर रहे हैं, सर्वर यूज़ कर रहे हैं, टेलीकम्युनिकेशन का यूज़ करते हैं और मीडिया का हेल्प लेते हैं और एक दूसरे से क्या करते हैं, कम्युनिकेट करते हैं डिजिटल प्लेटफॉर्म पे, ठीक है, उसको कहते हैं इंटीग्रेटेड मीडिया। नेक्स्ट है, a teacher makes a a teacher makes a conscious effort to behave in an acceptable manner with the expectation that the students will respond similarly. Which of the following principles explain teacher behavior? इनमें से कौन सा एक प्रिंसिपल है जो टीचर के बिहेवियर को रिप्रेजेंट करता है? लाइक कि जब भी एज ए टीचर आप जब बच्चों को पढ़ा रहे होते हो तो आप बच्चों से क्या एक्सपेक्ट करते हो कि बच्चे क्या है आपसे एक अच्छे वे में बिहेव करें, ठीक है, एक रेस्पेक्टेड वे में बिहेव करें। बट ये कब पॉसिबल होता है, जब आप भी बच्चों के साथ वैसे ही डील करते हैं, वैसी चीज़ें उन्हें सिखाते हैं, तो वो बच्चा भी क्या करता है, वही चीज़ फॉलो करता है। किस प्रिंसिपल के अंदर ये सारी चीज़ें जिससे बिहेवियर से डील करता है वो कौन सा प्रोसेस है, that one is modelling. Modelling के अंदर क्या आता है, टीचर्स का बिहेवियर कैसे उसको डील करना है बच्चों के साथ। नेक्स्ट है, moral values can be best included among student by. आपको क्या करना है बच्चों के अंदर, ठीक है, स्टूडेंट्स के अंदर क्या करना है, आपको नैतिक मूल्य देना है बिल्कुल सर्वोत्तम रूप में, मतलब बहुत ही बेस्ट अच्छे तरीके से बच्चों के अंदर नैतिक मूल्य का समावेश हो पाए। तो कब हो पाएगा वो, teacher as a role model. जब क्या है, टीचर क्या करेगा, एक अच्छे रोल मॉडल के रूप में उस बच्चे के सामने, डेफिनेटली यही होता है, हम जिसे अपना रोल मॉडल मानते हैं उसको फॉलो करना स्टार्ट करते हैं, और वो कब मानते हैं, जब हमें कुछ क्वालिटीज हमें उस टीचर के अंदर दिखाई दे। बाकी के जो ऑप्शन है वो कैसे अप्रोप्रिएट है ये भी एक बार देख लीजिए। Arranging lecture of eminent person, आप क्या है किसी प्रतिष्ठित प्रतिष्ठित व्यक्ति को ले रहे हैं और उसका सारा एक्सप्लेनेशन किए जा रहे हैं, तो कहीं ना कहीं ये इफेक्टिव नहीं, इससे बच्चों को क्या फर्क पड़ता है। को कैरिकुलर एक्टिविटीज, सह पाठ्यक्रम गतिविधियां नहीं, कैरिकुलर एक्टिविटीज से कहीं बच्चे में मोरल वैल्यू नहीं आएगा। रेलिवेंट लिटरेचर, लिटरेचर की कहानी बता के भी क्या होगा, आ, उसमें मोरल वैल्यू नहीं आएगा जब तक कि वो टीचर के अंदर खुद प्रैक्टिकल चीज़ों को ना देखे। तो so here option D is correct. The concept of primary mental abilities was given by, primary mental abilities की अगर बात करते हैं हम लोग तो क्या होता है, इसमें सेवन फैक्टर आता है, ठीक है, और जो सेवन फैक्टर है वो किसके द्वारा दिया गया था, तो थर्स्टन के द्वारा दिया गया था। ओके, किसके द्वारा दिया गया था, थर्स्टन के द्वारा दिया गया था। So here option B is right. Next है, the curriculum at primary stage as suggested by Sir Aurobindo did not have. किस कैरिकुलम की बात करना है, जो कैरिकुलम कहाँ पे है, प्राइमरी स्टेज में है, ठीक है, प्राइमरी प्राथमिक स्तर पे जो हम लोग पाठ्यक्रम यूज करते हैं उसमें अरविंदो जी के द्वारा क्या सुझाव दिया गया था, क्या बताया गया था, क्या बताया गया है। देखिए मान लीजिए अगर इसकी बात करते हैं हम लोग, जो फैक्टर है प्राइमरी स्टेज में क्या क्या किस चीज चीज से डील करते हैं, किस चीज से फोकस करते हैं, मदर टंग पे। मदर टंग के अंदर लाइक इंग्लिश है, फ्रेंच है, लिटरेचर आ रहा है, हमारा हिस्ट्री भी आता है, art, painting, general science, social studies and arithmetic, ये सब सिखाया जाता है। कब सिखाया जाता है, तो प्राइमरी स्टेज पे। हमें ये भी पता रखना है प्राइमरी स्टेज पे क्या क्या सिखाया जाता है, तो याद रखिएगा एक बार।
Mother tongue, English, French, literature, national history, art, painting, general science, social studies and arithmetic. कौन सा ऐसा फैक्टर है जो इसके अंदर नहीं आया? That one is psychology and health education taught at secondary level. ये सब प्राइमरी लेवल पे है, ये सब, और ये जो है ये किस पे है? सेकेंडरी लेवल पे है, साइकोलॉजी और हेल्थ एजुकेशन। अब हमें यहाँ पे ढूंढना है साइकोलॉजी, ये रहा psychology and health education. So here option B is right. ये प्राइमरी में नहीं, ये सेकेंडरी में कंसिडर किया जाता है। ओके, नेक्स्ट है the field theory of learning places primary emphasis upon, emphasis upon सीखने, लाइक जो थ्योरी ऑफ लर्निंग है, ठीक है, थ्योरी ऑफ लर्निंग है जो सीखने का सिद्धांत है, ठीक है, सीखने का जो सिद्धांत है इसमें मेनली हम लोग किस चीज़ पे फोकस करते हैं, किस पे जोर देते हैं, तो किस पे देते हैं? द पर्पसिवनेस ऑफ बिहेवियर, व्यवहार का उद्देश्य। देखिए सही सी बात है, अगर हम लोग कोई भी चीज़ सीखना चाहते हैं तो मेन एम क्या होगा, उसको क्यों सीखेंगे, ताकि आपका जो मेन उद्देश्य है, कोई भी चीज़ सीखने से पहले यही सोचते हैं कि हमारा एम क्या है। अब जो हमें अगर एम क्लियर होता है तो डेफिनेटली उस एम के अकॉर्डिंग हम लोग क्या है चीज़ों को सीखना स्टार्ट करते हैं। तो हमारा जो एम है उसका पर्पस क्या है ये ध्यान रखना होगा हमेशा। Option D is right here. Next है which of the following is not considered a project aid. देखिए प्रोजेक्ट एड जो है इनमें से किसको नहीं कंसिडर किया जाता है, तो अगर प्रोजेक्ट एड की बात करें तो प्रोजेक्ट एड जो है वो क्या होता है, ये एक डायरेक्ट पार्टिसिपेशन है डोनर्स का in the design and implementation of developmental project. Project के स्टार्टिंग फेज से, डिजाइनिंग से लेके उस प्रोजेक्ट को इम्प्लीमेंट करने तक जो सारी चीज़ें इन्वॉल्व होती है उसको क्या कहते हैं हम लोग, प्रोजेक्ट एड एड कहते हैं, ठीक है। अब ये प्रोजेक्ट एड में क्या क्या चीज़ें, देखिए स्लाइडर प्रोजेक्टर डेफिनेटली आएगा ही, ब्लैक बोर्ड्स नहीं आएगा। प्रोजेक्टर के हेल्प से जब आप पढ़ा रहे हो, कुछ चीज़ों को सीख रहे हो, सिखा रहे हो, देख रहे हो, वहाँ पे क्या ब्लैक बोर्ड की हेल्प चाहिए? नहीं चाहिए। ओवरहेड प्रोजेक्टर बिल्कुल चाहिए। इपीडिया स्कोप, इपीडिया स्कोप क्या होता है, ये एक डिवाइस है जिसमें लाइक इमेज प्रोसेसिंग वगैरह होता है, इसकी हेल्प से हम लोग इमेज शो कर पाते हैं प्रोजेक्टर पे। तो करेक्ट ऑप्शन जो है यहाँ पे वो क्या होगा, ब्लैक बोर्ड। ब्लैक बोर्ड किसका पार्ट नहीं है, तो प्रोजेक्ट एड का पार्ट नहीं है। So here option B is right. Next है teachers uses teaching aids for, teacher जो है वो क्यों यूज करता है, किसका, तो टीचिंग एड का। क्या बच्चों को इम्प्रेस करने के लिए टीचर को क्या पढ़िए, बच्चों को इम्प्रेस करके क्या मिल, मतलब लाइक टीचिंग एड्स के थ्रू क्या इम्प्रेस, इम्प्रेशन नहीं जमाना होता है टीचर को अपना वहाँ पे। Making teaching interesting, definitely teaching अपना जो टीचिंग स्टाइल है उसको क्या है इंटरेस्टिंग बनाना है, ये बहुत सही बात है। क्यों, क्योंकि देखिए एक मतलब लाइक एक ऑब्जेक्ट है, जैसे मान लीजिए आप बुक से पढ़ा रहे हो, जैसे मान लो क्या कर रहे हो हम लोग बुक से या पिक्चर से या फिर मैप की हेल्प से क्या कर रहे हैं बच्चों को पढ़ा रहे हैं, डीवीडी यूज़ कर रहे हैं, कंप्यूटर वगैरह यूज़ कर रहे हैं, टीचर इस सब चीज़ों का यूज़ करता है। क्यों, क्योंकि वो एनहांस कर पाए किसको, क्लासरूम में जो इंस्ट्रक्शन दे रहे हैं हम लोग बच्चों को जो पढ़ा रहे हैं वो हमारा जो है इंटरेस्टिंग हो पाए। Teacher uses teaching aid for making teaching interesting, उसको क्या करने के लिए, रोचक बनाने के लिए, इंटरेस्टिंग बनाने के लिए हम लोग किसका किसका यूज कर लेते हैं, तो शिक्षण सांसद, अ, साधनों का मतलब ये जो टीचिंग एड्स है उसका यूज करते हैं। क्यों? ये स्टूडेंट को विजुअलाइज कराते हैं और एक्सपीरियंस करते हैं something that is impractical to see और डू इन रियल लाइफ। जो चीज़ें हमारे लिए इम्पॉसिबल सा होता है, मान लीजिए अभी मैं यहाँ पे ये पढ़ा रही हूँ कि ठीक है, अ, एक हमने सैटेलाइट लॉन्च किया, आपको उसको लेके कहाँ, कहाँ जाना है, मून पे जाना है, ठीक है, या फिर किसी अदर प्लानट पे जाना है और वहाँ पे हमें, अ, ग्रासेस दिख रहे हैं, सैंड्स दिख रहे हैं। तो ये चीज़ें अगर आप बोल रहे हो या बुक में लिखा हुआ है पढ़ा रहे हो तो इतना इंटरेक्टिव नहीं होता है जितना कि अगर हम लोग प्रोजेक्टर की हेल्प से उसे वो चीज़ें लाइव दिखाते हैं। तो इम्प्रैक्टिकल चीज़ों को, जो वास्तविक नहीं है उस चीज़ों को, अव्यवहारिक चीज़ों को भी हमें क्या करना है, उसको लाइव दिखाना है, रियल फील कराना है, एक एक्सपीरियंस देना है। इस वजह से हमारा क्लास क्या हो, इंटरेस्टिंग हो। तो making teaching interesting is a correct option, शिक्षक को, शिक्षण को रोचक बनाने के लिए। Here option B is right. Next है, in NEP 2020 the current 10+2 system to be replaced by a new curricular structure. What is the new curricular structure? 10+2 नए, जो नया अभी NEP आया है 2020 में, उसमें 10+2 को हमने रिप्लेस किया है। किस मॉडल से रिप्लेस किया है? 5+3+3+4। इस पे बहुत अच्छे से हमने डिटेल्ड में दो वीडियो पढ़ा हुआ है, एक बार प्लेलिस्ट चेक कीजिए, मिल जाएगा। 5+3+3 मॉडल हम लोग यूज किए हैं 10+2 को रिप्लेस करने के लिए, ठीक है, ओवरऑल डेवलपमेंट के लिए बच्चों का। तो ये कुछ एक क्वेश्चन थे जिसको हम लोगों ने आज के सीरीज में प्रैक्टिस किया। ओके, अब मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में। सारे क्वेश्चंस को प्रैक्टिस कीजिए, बहुत ही हेल्पफुल है ये सीरीज। और जैसे ये KVS का कंप्लीट होगा, DSSSB और NVS का स्टार्ट करेंगे, उसके बाद फिर एक स्टेट लेवल पे जाएंगे। Okay, so thank you so much for attending this class. See you in the next class. Okay.